दोस्तों, एक रिसर्च कहता है कि अबाउट 45% लीड जो आजकल आ रहा है property सेक्टर में, वो आ रहा है डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से, सोशल मीडिया से, फेसबुक ग्रुप से, एडवर्टीजमेंट से, फेसबुक एड या फिर गूगल एड से। जो एडवर्टीजमेंट हर साल ऑन एन एवरेज 15 टू 18% बढ़ रहा है। That means as an agent आपको अपने बिजनेस को ऑनलाइन पे लाना ही होगा, नहीं तो आप सर्वाइव नहीं कर पाओगे। इस video में हम real estate marketing के इस पूरे प्रोसेस को समझेंगे, एकदम बेसिक से शुरू करेंगे और जानेंगे कि कैसे एक सही प्लान तैयार करना है, कैसे डिजिटली अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना है। उसके लिए पहला काम आपको करना यह है कि आपको अपने टारगेटेड customer को ढूंढना है। आप किन को अपना property बेचना चाहते हो, जो लोग रेंट पे लेंगे अगर आप रेंट पे देना चाहते हो तो, जो लोग फर्स्ट टाइम होम बायर्स हैं, फिर जो लोग इन्वेस्टर हैं वो property खरीदते हैं फिर बेचते हैं। आपका एग्जैक्ट customer कौन है आपको पहले यह डिसाइड करना होगा, देखना होगा कि वो बंदा क्वालिफाइड है क्या, उसके पास पैसा है इस property को खरीदने का, तभी वो इंसान एक प्रोबेबल परचेसर बनेगा और आप उनके ऊपर, उन लोगों के ऊपर अपना स्ट्रेटजी, अपना प्लान एग्जीक्यूट करोगे और लीड जनरेट करोगे। तो आपको पहला ढूंढना होगा कि कौन है मेरा customer, क्या वो मुझसे property खरीदेगा। इसके लिए आपको पहले Awareness बिल्ड करना होगा, इंटरेस्ट जगाना होगा एंड then उन्हें Action लेने पे मजबूर करना होगा। मतलब वो खुद आएंगे property खरीदने के लिए आपके पास। ये पूरा प्रोसेस होता है लीड जनरेशन का, जो हम बात करेंगे इस video के एकदम आखिर में। हम जानेंगे कि कैसे Awareness बिल्ड करना है, इंटरेस्ट कैसे जगाना है अपने कस्टमर्स के भीतर, कैसे उन्हें Action लेने पे मजबूर करना है। मतलब वो लोग आपके पास आएंगे, आपको कॉल करेंगे और बोलेंगे कि भाई साहब मुझे property लेना है, मैं कहां आपसे कॉन्टैक्ट करूं, मैं कैसे आपसे मिल सकता हूं। ये चीज हम डिस्कस करेंगे video के एंड पे। पर उससे पहले हमें गोल सेट करना होगा, अपने मार्केटिंग गोल को सेट करना होगा, उसे समराइज करना होगा, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है हमें उसे सेट करना होगा और जो जो चीज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमें उसे डिलीट करना होगा। आप कहोगे कि इस प्रोसेस में क्या हमें उनके पास जाना होगा या फिर वो लोग हमारे पास आएंगे? मैं कहूंगा कि आपको दोनों ही करना होगा अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, क्वालिटी लीड जनरेट करने के लिए। आपने देखा होगा FSBO, for sale by the owner, वो ओनर खुद property को बेचना चाहता है, वो आपको बुला रहा है कि भाई साहब आओ और इस property को खरीद लो। वो होता है इनबाउंड लीड, मतलब आप उनके पास जाते हो और उनसे property खरीदते हो। आप पीडीएफ, webinar, इन सब का इस्तेमाल करके भी इनबाउंड लीड जनरेट कर सकते हो। बिल्कुल ऐसे आप पीडीएफ दोगे, कुछ एजुकेशनल कंटेंट उन्हें ऑफर करोगे, कुछ वीडियोस ऑफर करोगे, अगर वो इंसान उसे डाउनलोड करना चाहता है बाद में पढ़ने के लिए, देखने के लिए, तो आप उनसे कुछ कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन मांग लो एंड then उन्हें वो पीडीएफ डिलीवर कर दो। सेम चीज आप कर सकते हैं free webinar देके, आप उन्हें एक free webinar ऑफर करो जिससे वो आएंगे, खुद को एडुकेट करेंगे और आपको वो कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन दे के जाएंगे। या मैं आपको बता दूं कि बहुत लोग आएंगे आपके वेबसाइट पे और फेक ईमेल दे के चले जाएंगे और पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, फिर webinar देख लेंगे, वो तो काम नहीं आएगा। आपको रियल ईमेल ढूंढना होगा।
उसके लिए आप उन्हें कहो कि please sir, please put your work email, आप अपना वर्क ईमेल डालो तभी आप इसे डाउनलोड कर पाओगे। ऐसा करने से वो फेक ईमेल बहुत कम हो जाएगा। हाँ, पूरा जीरो नहीं होगा पर आपका रियल ईमेल बहुत इंक्रीज कर जाएगा। आप उसे इस्तेमाल करके लीड जनरेट कर पाओगे। आप सोशल प्रूफ भी इस्तेमाल कर सकते हो रियल ईमेल जुटाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल वहां पे लिखो ज्वाइन 10,000 होम बायर्स जो आज हैप्पी है, खुश हैं हमसे property खरीद के। उनका एग्जाम्पल कुछ दे दो एंड उन्हें सोशल प्रूफ दो। ऐसा करने से क्या होगा कि लोग ओपन माइंडेड हो जाएंगे और अपना वर्क ईमेल वहां पुट कर देंगे, जिससे आपको फायदा होगा। आप एडवर्टीजमेंट भी कर सकते हो, बिल बोर्ड लगा सकते हो, सोशल मीडिया पे ऐड चला सकते हो, गूगल ऐड इस्तेमाल कर सकते हो, फिर फेसबुक ऐड भी इस्तेमाल कर सकते हो। पर याद रखना दोस्तों, आपके ऐड पे एक CTA that is call to action होना चाहिए, नहीं तो वो ऐड काम नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल आप लिखते हो अपने ऐड पे dream home near Navi Mumbai, call at 888888। अगर आप कॉल Action नहीं दोगे, कॉल टू Action नहीं दोगे तो आपको सही अमाउंट में लीड नहीं मिलेगा और वो लीड कन्वर्ट नहीं होगा। और ये चीज नंबर्स का खेल है। अगर 100 लोग आपको फोन करेंगे या फिर आएंगे आपके पास तो उसमें से अबाउट 5 या फिर 10 लोग आपसे property खरीदेंगे। सब नंबर का खेल है, तो आपको कॉल टू Action देना ही होगा, नहीं तो आपका एडवर्टीजमेंट काम नहीं करेगा। आपको गोल सेट करना होगा और उसके मुताबिक ही अपने स्ट्रेटजीज को वहां पे इंप्लीमेंट करना होगा, तभी काम करेगा। आपको यूनिक सेलिंग proposition फॉर्मूला को भूलना नहीं है। आपको दिखाना होगा, मार्केट को दिखाना होगा, अपने कंपटीशन को दिखाना होगा, अपने कस्टमर्स को दिखाना होगा कि आप क्यों सबसे बेस्ट हो और वो लोग क्यों आपसे property खरीदेंगे। आपको उन्हें यह दिखाना होगा। मे बी वो चीज आपका सर्विस हो सकता है, आपका डिजाइन हो सकता है और आपका वारंटी भी हो सकता है। ये चीज डिफर करता है property टू property या फिर कंपनी टू कंपनी। आप ये चीज सिलेक्ट कर लो, पहले सिलेक्ट कर लो और उसके ऊपर ही फोकस करो, क्योंकि दोस्तों विनर वो इंसान होता है जो अपने एक्सीलेंस पे फोकस करता है, मतलब जिस चीज में वो इंसान, वो कंपनी सबसे बेस्ट है। और लूजर वो होता है जो अपनी खामियों को सुधारने की कोशिश करता है। आपको अपने एक्सीलेंस पे फोकस करना होगा और उस पे ही अपने कंपटीशन को मात देना होगा। आपको उस भीड़ से बाहर निकलना होगा और अपना खुद का एक पहचान बनाना होगा, तभी आपका बिजनेस एक्सीलेंस हासिल करेगा, वो सर्वाइव करेगा इस डिजिटल युग में। आपको यूनिक सेलिंग proposition को अप्लाई जरूर करना है, नहीं तो ये फॉर्मूला सही से काम नहीं करेगा। एंड then आप डिसाइड करो कि टूल्स क्या क्या इस्तेमाल करना है अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पे पहुंचाने के लिए। For example sale data, lead data, cash flow data, जितने भी डेटा है आपके पास उन सबको मैनेज करने के लिए आप क्या ऐप, क्या टूल इस्तेमाल करने जा रहे हो, इसके ऊपर मैंने कंप्लीट video बना कर रखा है। टॉप 10 ऐप मैंने शेयर किया था आपके साथ, वो video आपको यहाँ i-button में मिल जाएगा। बहुत सारे फ्री ऐप हैं और बहुत सारे पेड ऐप भी है। फ्री ऐप में है मंडे डॉट कॉम, एक बहुत अच्छा ऐप है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारे डेवलपर इन सारे ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं अपने बिजनेस के सारे डेटा को मैनेज करने के लिए। आप भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो, पर मैं कहूंगा कि आप एटलीस्ट एक बार ट्राई करना और देखना कैसे ये सब काम करता है और कैसे आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हो, क्योंकि उस ऐप के माध्यम से आप जान सकते हो कि कहां आपको इंप्रूव करना है और कहां आपको इंप्रूव नहीं करना है। आप ये चीज डिसाइड कर सकते हो उस ऐप के माध्यम से एंड then आप डिसाइड कर सकते हो कि कहां एग्जैक्टली फोकस करना है, किस चीज को थोड़ा बूस्ट करना है। आपको ये ऐप हेल्प करेगा डिसाइड करने में। आप उस ऐप में जाके मेजर करो अपने परफॉर्मेंस को, देखो कौन सा मूव आपका सही जा रहा है और कौन सा गलत दिशा की ओर जा रहा है एंड then उसे आप सही कर दो। ये ऐप इसलिए इस्तेमाल किया जाता है। एंटरप्रेन्योरशिप की दुनिया में आपको लगातार मेजर करते रहना होगा, तभी आप समझ पाओगे कि क्या काम कर रहा है और कौन सा काम नहीं कर रहा है, और देखो वहां से आपको क्या रिजल्ट मिल रहा है। आप लोगों से भी पूछ सकते हो, फीडबैक ले सकते हो एंड then उस लर्निंग को यहाँ पे इंप्लीमेंट करके अपने प्रोडक्ट को या फिर सर्विस को बेहतर बना सकते हो। Build, measure and learn feedback इसलिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे लीड जनरेशन के उस स्टेप्स के बारे में, awareness, evaluate and action. Awareness कैसे बिल्ड करना है। देखो, जो customer आपके पास आएंगे property खरीदने के लिए, उसके दिमाग में पहला चीज ये आएगा, what's in it for me, इसमें मेरा क्या है, कौन है जो मुझे हेल्प कर सकता है मेरे पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। आपको इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढना होगा और उन्हें देना होगा, तभी वो मानेंगे। एंड then वो आपका Evaluate करेंगे, देखेंगे कि आप कितना बेस्ट हो, आप जो कह रहे हो क्या वो आप हो। आपको कंपेयर करेंगे दूसरे एजेंट्स के साथ, दूसरे कंपनीज के साथ, वो आपको कंपेयर करेंगे, देखेंगे कि आपके अंदर, आपके कंपनी के अंदर कौन सा सबसे बेस्ट है और क्यों बेस्ट है। एंड then वो Action लेंगे, property खरीदे या फिर नहीं खरीदे। ये सिंपल सा प्रोसेस है जो customer लेता है एक property खरीदने से पहले, फिर कोई भी प्रोडक्ट खरीदने से पहले। वो अवेयर होता है, वो Evaluate करता है एंड then final decision लेता है कि खरीदना है या फिर नहीं खरीदना है। तो लीड जनरेशन में इन तीन चीजों को गौर से परखना और इसको बेहतर बनाने की कोशिश करना, तभी आपका बिजनेस एक्सपेंड करेगा। अब हम डिस्कस करेंगे top 30 real estate marketing ideas के बारे में, जिसके ऊपर मैंने एक कंप्लीट video बना के रखा है 25 मिनट्स का, जो लिंक आपको यहाँ i-button पे मिल जाएगा। यहाँ मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूं कि आइडिया क्या है और कैसे इस्तेमाल करना है। पहला आइडिया ये है कि आपको लोकल sponsorship को इस्तेमाल करना होगा, एड्स लगाना होगा स्ट्रीट पे, जिससे लोग आपको विश्वास करेंगे, आपके पास आएंगे एंड आपसे property खरीदेंगे। आपको free webinar देना होगा कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन जनरेट करने के लिए। आपको टीवी पे या फिर radio पे अपना एडवर्टीजमेंट चलाना होगा। आपको free home valuation offer करना होगा कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन निकालने के लिए, लीड जनरेशन करने के लिए। आपको रीजनल लैंग्वेज को भी इस्तेमाल करना पड़ सकता है पर्टिकुलर कुछ पर्टिकुलर लोगों को टारगेट करने के लिए। आपको ब्रांडिंग करना होगा अपने बिजनेस का, अपने ब्रांड को अच्छे से एस्टैब्लिश करना होगा, तभी लोग आपके ऊपर विश्वास करेंगे। आप एफबी पेज या फिर ग्रुप इस्तेमाल कर सकते हो लीड जनरेट करने के लिए। आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से बात कर सकते हो या फिर खुद ही एक इन्फ्लुएंसर बन सकते हो। ट्विटर हैशटैग या फिर लिंक्डइन कनेक्ट इस्तेमाल कर सकते हो। एक ब्लॉग या फिर पॉडकास्ट शुरू कर सकते हो अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, या फिर गूगल माई बिजनेस पे साइन अप कर सकते हो। पीपीसी सर्विस इस्तेमाल कर सकते हो, पे पर क्लिक। आप डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे एड्स रन कर सकते हो। आपको रेफरेंस मांगना है अपने customer से, आपको ईमेल मार्केटिंग करना है, आपको थ्री डी वीआर का हेल्प लेना है उन्हें विजुअलाइज करवाने में, आपको फोटोग्राफर या फिर वीडियोग्राफर को हायर करना है उस property को ब्यूटीफुल बनाने के लिए। आपको magic bricks, housing dot com, ninety nine acres ऐसे प्लेटफॉर्म्स को, पोर्टल्स को इस्तेमाल करना है लीड जनरेट करने के लिए, या फिर कुछ फ्री में ऑफर करना है जब भी वो आपके वेबसाइट पे विजिट करेंगे, कुछ पीडीएफ या फिर free webinar, and then आप उसे इस्तेमाल करके बाद में लीड जनरेट कर सकते हो। ये सारा आइडिया मैं डिटेल में एक्सप्लेन किया है उस पर्टिकुलर video में, आप जाओ जाके देख लो, बहुत ही ज्यादा काम आएगा एज एन एजेंट। Video काम का लगा, इंफॉर्मेटिव लगा तो लाइक करना, शेयर करना। अगर आपने कुछ नया सीखा है तो सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मिलते हैं अगले video में, टेक केयर दोस्तों एंड बी सेफ।